इस वीडियो में बात करेंगे कि आप Axis bank account open किस तरह से कर सकते हैं घर बैठे। इसके लिए सबसे पहले आपको Axis bank डॉट कॉम पर आना है। यहाँ पर आने के बाद इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। अब जब आप इस साइट पर आते हैं तो आपको इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन दिखाई जाती है कि यहाँ पर जो आप अकाउंट ओपन करेंगे उसमें आपको किसी भी पेपर वर्क नहीं करना है, ना ही आपको कोई यानी कि बैंक विजिट करना होगा। ये जो भी होगा डिजिटली है। अब यहाँ पर आप देखेंगे इजी एक्सेस है, डिजिटल अकाउंट ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको 10% कैशबैक मिलेगा अगर आप अमेजोन और फ्लिपकार्ट से सर्च यानी कि शॉपिंग करते हैं तो। यहाँ पर आपको इसके बारे में पूरी जानकारी दी गई है कि आप कैशबैक मिलेगा, कितनी बैंकिंग सर्विस है। अब हमें यहाँ पर अपना अकाउंट ओपन करना है तो अकाउंट ओपन करने के लिए यहाँ पर open your account for easy setup यहाँ पर दिए गए हैं, यानी कि चार स्टेप दिए गए हैं। सबसे पहले verification of PAN Aadhaar card का, इसके बाद फिल डिटेल यानी कि आपकी डिटेल वेरीफाई की जाएगी, कंप्लीट केवाईसी की जाएगी और इसके बाद फाइंड योर अकाउंट यानी कि आपको अकाउंट नंबर मिल जाता है। अब अकाउंट ओपन करने के लिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा ओपन नाउ का, सिंपल सा आपको ओपन नाउ पर क्लिक कर देना है। अब जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपको यहाँ पर अपनी डिवाइस का जो लोकेशन है वो अलाउ करना होगा, तो सिंपली अलाउ पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने ऑप्शन आ जाता है कि आप कौन सा सेविंग अकाउंट है जो ओपन करना चाहते हैं। तो नीचे की ओर आपको यहाँ पर इन बैंक अकाउंट दिखाया गया है कि कौन कौन से अकाउंट यहाँ पर आप ओपन कर सकते हैं, जैसे कि आमजी, और इसके बाद नीचे देखेंगे इजी एक्सेस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको 10% का कैशबैक मिलता है। इसके बाद नीचे की ओर आपको और भी अकाउंट मिल जाते हैं। पर दोस्तों अगर आप अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो सबसे आसान होगा कि आप इजी एक्सेस वाला अकाउंट है जो ओपन करिएगा। तो यहाँ पर ऐसे ही आपको नीचे ऑप्शन मिलता है अप्लाई नाउ का, अप्लाई नाउ पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आप देखेंगे ऑप्शन आ जाता है डिवाइस लोकेशन का, तो आपको एक दो बार से अलाउ कर देना है। इसके बाद आपके सामने ऑप्शन आएगा प्लीज नोट का। यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि इसके लिए आपको क्या-क्या जरूरत पड़ने वाली है। सबसे पहले आपको वीडियो केवाईसी की जाएगी। यहाँ पर जो भी एजेंट होगा यानी कि Axis Bank का, वो आपकी वीडियो केवाईसी करेगा। इसके बाद आपको ओरिजिनल पैन कार्ड रिक्वायरमेंट है जो कि आपको बाय हैंड दिखाना होगा, यानी कि आपको पैन कार्ड है जो आपको कैमरा के सामने दिखाना होगा। इसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने सबसे पहला ऑप्शन आता है गेट स्टार्ट का। यहाँ पर आप देखेंगे आपका यहाँ पर पैन नंबर, आधार नंबर और एक आपको मोबाइल नंबर वैलिड देना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल रहा है I am interested opening account का। यहाँ पर आपको सिंपल सा क्लिक कर देना है और ये सारी डिटेल आपको फिल कर देनी है। इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड का, प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं इन डिटेल को फिल कर लेता हूँ और नेक्स्ट करता हूँ। इसके बाद यहाँ पर एक आधार कंसेंट आता है, यानी कि जो आप अकाउंट ओपन कर रहे हैं उसकी कुछ डिटेल आपको दिखाई जाती हैं। आप चाहें तो इसे हिंदी, इंग्लिश या फिर अदर लैंग्वेज में भी रीड कर सकते हैं। इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा I agree का, सिंपल सा आपको I agree पर क्लिक कर देना है।
इसके बाद एक ओटीपी आपके नंबर पर सेंड किया जाता है, जो कि ओटीपी आपके इस नंबर पर सेंड किया जा रहा है, जिसमें शुरुआत में नंबर ये है और लास्ट में आपको सात सौ अठारह है। तो इस तरह से यहाँ पर नंबर आपको शो किया जाता है। इसके बाद ओटीपी जो आपके नंबर पर आता है वो आपको इस कॉलम में फिल करना है। अगर ओटीपी आपके पास नहीं आता है तो आप रिसेंट ओटीपी पर क्लिक करके दोबारा से ओटीपी ले सकते हैं। तो चलिए हम ओटीपी फिल कर लेते हैं। अब ओटीपी आने के बाद आपकी जो डिटेल है वो वेरिफिकेशन की जाती है। यहाँ पर अवेटिंग वेरिफिकेशन स्टेटस दिखाया जाता है, यानी कि जो आपकी डिटेल है वो वेरिफिकेशन के लिए जारी की गई है, यानी कि उनको चेक किया जा रहा है। इसके बाद हमारी जो वेरिफिकेशन है वो कंप्लीट हो चुकी है। आपके सामने यहाँ पर इस एक ग्रीन कलर का एक ऑप्शन आ जाता है, यानी कि आपका जो स्टेटस है वो कंप्लीट चेक हो चुका है। अब आप देख पा रहे होंगे हमारे अकाउंट की जो डिटेल है वो कंप्लीट हो चुकी हैं। अब हमसे सबसे पहले पूछा जाएगा पर्सनल डिटेल का ऑप्शन। यहाँ पर हमारी कुछ डिटेल है जो शो की जाती हैं, जैसे कि हमारा फोटो, इसके बाद मेल, जेंडर, यानी कि आपको जेंडर दिखाया जाता है, इसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ, और यहाँ पर आपका जो मोबाइल नंबर है वो वेरीफाई हो चुका है। तो यहाँ पर आपको एक ग्रीन टिक का ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि आपका जो आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है वो बिल्कुल सही है। इसके बाद आप यहाँ पर चाहें तो एक वैलिड ईमेल आईडी भी वेरीफाई कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल ज़रूरी है। आप यहाँ पर ईमेल आईडी फिल करेंगे और इसके बाद आपको ये वेरीफाई कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपसे पूछता है आपका मैरिटल स्टेटस, यानी कि आप शादीशुदा हैं, वो आपको यहाँ पर दिखाना होगा। इसके बाद आपको ऑक्यूपेशन टाइप दिखाना होगा कि आप क्या काम करते हैं क्या नहीं करता है। इसके बाद आपको सोर्स ऑफ फंड, यानी कि जो आप यहाँ पर पैसा डालेंगे वो किस तरह से डालेंगे और क्या आपका पैसा है कहाँ से आने वाला है, आपके इनकम का सोर्स आपको यहाँ पर दिखाना होगा। इसके बाद आपसे पूछता है एनुअल इनकम क्या है आपकी, आप कितने कमाते हैं महीने के। आप यहाँ पर बीस हज़ार से लेकर दो लाख चालीस हज़ार रुपये तक भी दिखा सकते हैं, जो कि एनुअल है। इसी तरह से अपनी इनकम यहाँ पर फिल करेंगे और इसके बाद नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है आपका रेजिडेंस का। यहाँ पर आप देखेंगे आपको एड्रेस है जो यस रखना है, यानी कि आपका जो आधार कार्ड के हिसाब से जो एड्रेस है क्या आप उसे सेम रखना चाहते हैं, तो आपको यस पर क्लिक करना होगा। अब इसके बाद पूछता है आपका परमानेंट रेजिडेंस टाइप क्या है, यानी कि आपका खुद का मकान है, आप किसी किराए के मकान में रहते हैं, तो यहाँ पर आपको दिखाना होगा कॉलम पर क्लिक करके। इसके बाद नीचे की ओर आपको ऑप्शन मिल जाता है ब्रांच का। आपको सिंपल सा यहाँ पर आपकी ब्रांच है जो दिखाई जाती है आपके एड्रेस के हिसाब से। अगर आप चाहते हैं कि आपका ब्रांच ये नहीं होना चाहिए तो आप यहाँ पर चेंज ब्रांच पर क्लिक करके अपनी बेंच यानी कि ब्रांच को भी चेंज कर सकते हैं। अब नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा टिक का, आपको यहाँ पर इसकी टर्म्स एंड कंडीशन है जो आगे करनी है। इसके बाद आपको सिंपल सा नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद आपकी जो डिटेल है यहाँ पर रिव्यू की जाती हैं। अब आपको यहाँ पर आपकी सारी डिटेल है जो यहाँ पर दिखाई जाती हैं। आप चाहें तो इन पर एडिट कर पर क्लिक करके आप अपनी डिटेल को क्लिक करके एडिट भी कर सकते हैं, अगर आपको कोई गलती लगती है अपने फॉर्म के अंदर। अगर आपको कोई दिक्कत नहीं है तो आपको सिंपली क्या करना है, नीचे की ओर ऑप्शन मिल जाता है आपको डन का, तो आपको ये डन कर देना है, तो आपकी जो डिटेल है वो सेव हो जाती है।
अब दोस्तों सबसे मेन बात आते हैं यहाँ पर आपकी वीडियो केवाईसी की। जब आप अकाउंट के लिए अपनी सारी डिटेल फिल कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको एक वीडियो केवाईसी करनी होती है अकाउंट के लिए। सबसे पहले आपको यहाँ पर ओरिजिनल पैन कार्ड की जरूरत होती है जो कि आपको रेडी रखना है। इसके बाद आपकी जो इंटरनेट कनेक्टिविटी है वो सही होनी चाहिए, चाहे आप वाईफाई से काम कर रहे हो चाहे फोर जी नेटवर्क से। इसके बाद आपका जो रूम है वो उसमें आपकी कोई आवाज़ नहीं आनी चाहिए। और इसके बाद आपको एक पेपर है जो बिल, बिल्कुल ब्लैंक होना चाहिए, व्हाइट पेपर होना चाहिए, उस पर आपको एक सिग्नेचर करके दिखाना है जो कि आपको लाइव दिखाना होगा सिग्नेचर करके, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए, अगर ये नहीं है तो आपको ये कंप्लीट कर लेनी चाहिए। इसके बाद कंप्लीट होने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा I agree का, सिंपल सा आपको I agree वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर नीचे ऑप्शन देखेंगे आप गेट ए बैक कॉल, यानी कि आप चाहते हैं कि एजेंट आपको बैक कॉल करे तो आपको सिंपल सा गेट ए बैक कॉल पर क्लिक करना है, तो आपको Axis Bank का एजेंट खुद कॉल करेगा। अगर आप चाहते हैं कि आप बिल्कुल तैयार हैं तो आपको यहाँ पर कनेक्ट टू एन एजेंट, यानी कि आपको एजेंट से तैयार हैं तो आपको कनेक्ट टू एजेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और अपनी वीडियो केवाईसी के लिए आपको एजेंट है जो कॉल करता है और यहाँ पर आपकी कॉल एजेंट के पास जाती है। अब यहाँ पर आपका जो केवाईसी है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाए। इसके बाद जो आपकी बैंक है Axis Bank account, आपके जो कॉन्टैक्ट है जो आपके एजेंट से कराता है, Axis Bank के एजेंट से आपको वीडियो केवाईसी कराता है। यहाँ पर आपको थोड़ा वेट करना है और यहाँ पर आपको वेट करने के बाद एक एजेंट आपके सामने वीडियो कॉल पर आ जाता है। अब यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने एक पॉपअप आता है वीडियो केवाईसी के लिए। सबसे पहले आपको यहाँ पर इसे अलाउ करना होता है। ये आपसे पूछ रहा है कि जो आपका माइक्रोफोन और कैमरा है क्या आप इसे यूज करना चाहते हैं, तो सिंपल सा आपको अलाउ पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आप देखेंगे Axis Bank का जो एजेंट है वो आपसे यहाँ पर कॉल करता है। यहाँ पर आप उसके वीडियो केवाईसी आपको यहाँ पर करानी होती है। अब आपको सामने Axis Bank का जो एजेंट है उसको अपनी सारी डिटेल दिखानी होती है, जैसे कि आपको अपना पैन कार्ड है वो आपको दिखाना होगा, अपने हाथ में पकड़ कर आपको पैन कार्ड दिखाना होता है। इसके बाद एक ब्लैक पेन से आपको एक वाइट पेपर के अंदर साइन करके दिखाना होता है जो कि आपको लाइव दिखाना होगा। ये सारी चीज़ें आपको कंप्लीट करनी है। तो इसके बाद आपकी जो केवाईसी है वो डन हो जाती है। अब जैसे कि हमने यहाँ पर सारा चीज़ें अपनी फिल कर ली हैं तो अब हमारे सामने ऑप्शन आ जाता है वीडियो केवाईसी कंप्लीट का। यहाँ पर हमारी जो वीडियो केवाईसी है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुकी है। अब आपका जो अकाउंट है वो ओपन हो चुका है। अब आप इसका मोबाइल बैंकिंग यूज कर सकते हैं, अपने फ़ोन पे या गूगल पे में भी यूज कर सकते हैं। आपका अकाउंट नंबर है जो आपके बैंक का वो ट्रांसफ़र कर दिया जाता है आपकी ईमेल आईडी पर।